आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ CLASSES के यूट्यूब चैनल पर। हाँ जी, थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा। क्या है रूल नंबर 37A, क्या कहता है ये नया रूल, इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। अगर मैं आपको बता दूं, अभी कुछ दिन पहले प्रेस रिलीज आई थी और उसमें रूल 37A एक नया रूल इंसर्ट करने की बात कही है। तो क्या कहता है ये रूल, ये किस सेक्शन से लिंक है, ये पूरा डिस्कशन करेंगे। अगर आपको पता लग गया है ये कौन से सेक्शन से लिंक है तो मुझे एक बार कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं कि हाँ सर, ये वाला जो रूल है ये इस सेक्शन से लिंक है। तो बात कर रहे हैं रूल 37A की। इन्होंने क्या बोला है GST काउंसिल ने कि हम एक नया रूल लाएंगे, रूल नंबर 37A। अगर आपको पता हो GST में जितने भी रूल्स होते हैं वो सारे के सारे लिंक होते हैं किसी ना किसी सेक्शन से। तो अगर हम 37A की बात करें तो इसकी लिंकेज है सेक्शन नंबर 41 से। हाँ जी, बिल्कुल सही समझा आपने, SECTION 41 GST का जो कि नया सेक्शन आया था, जो कि चेंज होकर सेक्शन आया था। सर क्या लिंकेज है जरा बता दीजिए। तो एक बार मैं पहले आपको SECTION 41 पढ़ा देता हूँ। SECTION 41 क्या कहता है, अवेलमेंट ऑफ ITC की बात करता है। तो SECTION 41 पहले किसी और चीज़ की बात करता था, ये नया सेक्शन है। ये क्या कहता है कि भाई जो भी रजिस्टर्ड पर्सन है हम उसे ITC दे देंगे, हमें ITC देने में कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन रिसिपिएंट ITC लेने से पहले इस बात को इंश्योर कर ले कि सप्लायर ने टैक्स जमा कर दिया हो, और अगर ये बाद में पता लगा कि सप्लायर ने टैक्स जमा नहीं करा है, टैक्स की पेमेंट नहीं करी है, तो रिसिपिएंट को वो ITC रिवर्स करना होगा और साथ में उसे इंटरेस्ट भी पे करना होगा। मतलब ऐसा समझो कि मैंने किसी व्यक्ति से 1 जनवरी 2022 को माल परचेज करा 1 लाख रुपए का, 1 लाख रुपए का माल परचेज करा 1 जनवरी 2022 को। अब मैंने उसका ITC ले लिया, लेकिन बाद में गवर्नमेंट को पता लगा कि भाई इसके सप्लायर ने यह 18,000 रुपये का टैक्स ही पे नहीं करा, तो गवर्नमेंट SECTION 41 में मुझे नोटिस भेज सकती है और ये कह सकती है कि भाई आपके सप्लायर ने टैक्स जमा नहीं करा तो आप इस ITC को रिवर्स कर दे विद इंटरेस्ट। ये मैं नहीं कह रहा, ये कौन कह रहा है, ये कह रहा है SECTION 41। तो आप लोग ऐसे नोटिस की तैयारी कर लो क्योंकि इसका रूल भी आ चुका है 37A। तो पहले एक बार सेक्शन पढ़ लेते हैं। कहते हैं the credit of input tax availed by registered person in respect of such supply of goods और सर्विस और both the tax payable wherein has not been paid by the supplier. जहां पर सप्लायर टैक्स पे नहीं करेगा shall be reverse along with the applicable interest.
by the said person each in such manner as may be prescribed. इन्होंने प्रिस्क्राइब लिख दिया था लेकिन इसका रूल नहीं लेकर आए थे। अब ये इसका रूल लेकर आए हैं। रूल में क्या कहते हैं ये, ठीक है, जो रूल आएगा उसमें क्या कहते हैं, कहते हैं कि हम एक मैकेनिज्म बना रहे हैं किस चीज़ के लिए, रिवर्सल ऑफ ITC की बात के लिए। रिवर्सल ऑफ ITC कौन सा, SECTION 41 वाला। कब, in the event of non payment of tax by the supplier by specified date. हम ये नहीं कि सप्लायर ने 10 दिन तक टैक्स पे नहीं करा तो हम बोल देंगे रिसिपिएंट से कि आप रिवर्स कर दो, एक स्पेसिफाइड डेट होगी। मतलब कि लेट सपोज करो 1 जनवरी 2022 को मैंने माल परचेज करा और मेरे सप्लायर ने, मेरे सप्लायर ने 30 नवंबर 2022 तक जमा नहीं करा। ये मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, डेट कम भी हो सकती है ज़्यादा भी हो सकती है। तो उन्होंने कहा कि अगर आपका सप्लायर एक स्पेसिफाइड डेट तक टैक्स की पेमेंट नहीं करेगा तो आपको रिवर्स करना है एज पर SECTION 41। इसके लिए हम एक नया रूल बना रहे हैं, RULE 37A। एंड द मैकेनिज्म, ये कहते हैं कि भाई SECTION 41 इस बात की बात करता है कि हो सकता है सप्लायर के पास पैसे ना हो, हो सकता है सप्लायर को कोई दिक्कत हो तो सप्लायर टैक्स पे नहीं कर रहा हो, लेकिन बाद में तो वो पे कर सकता है। लेट सपोज उसने 30 नवंबर 2022 तक पे नहीं करा लेकिन उसने 2023 को पे कर दिया, तो SECTION 41 में बात लिखी है कि चलो कोई बात नहीं, अगर आपका सप्लायर टैक्स पे नहीं कर रहा है तो आप रिवर्स कर देना, इंटरेस्ट पे कर देना, लेकिन जब वो बाद में पे कर देगा तो आप रिक्लेम कर लेना। क्या कर लेना जी, बाद में रिक्लेम। लिखा है provided that where the said supplier makes payment of tax payable in respect of aforesaid supply the said registered person may re avail. क्या लिखा है जी, री अवेल। री अवेल वर्ड क्यों यूज किया गया, क्योंकि पहले आपने अवेल करा था फिर रिवर्स करा, देन आप री अवेल कर रहे हो। Of credit reverse by him in such manner. तो ये किस मैनर में री अवेल करेगा वो मैनर भी RULE 37A में लिखा जाएगा। दो मैकेनिज्म लिखे जाएंगे, एक तो रिवर्सल कैसे होगा और दूसरा रिक्लेम। लिखा है and mechanism for reavailment of such credit if the supplier pay tax subsequently, कि अगर सप्लायर बाद में टैक्स पे कर देगा तो हम आपको दोबारा ITC दे देंगे। सर इससे होने क्या वाला है भाई, इस कंडीशन से रिसिपिएंट की मुसीबत आने वाली है, लेकिन गवर्नमेंट को फायदा होने वाला है। एक सेक्शन होता है हमारा सेक्शन सोलह टू सी। सेक्शन सोलह टू सी ये कहता है कि भाई ITC आपको तभी मिलेगा जब गवर्नमेंट के पास टैक्स पे हो गया हो। तो यहां पर गवर्नमेंट इस वाले रूल के साथ ये चीज को सेटिस्फाई करना चाहती है कि टैक्स पे हो गया है। तो अगर सप्लायर ने टैक्स पे नहीं करा तो ये क्या करा देगी, आपसे रिवर्स करा देगी, और अगर पे कर दिया है तो आपसे री अवेल करा देगी। तो लिखा है this would ease the process for compiling the condition for availment of input tax credit under section section सोलह two C of CGST act.
क्लियर हुआ आपको ये वाला प्रोविज़न? हाँ सर, काफ़ी हद तक हमें ये क्लियर हो गया, लेकिन अगर फिर भी अगर ये आपको क्लियर नहीं हुआ है तो इस संडे को फ्री रखिएगा। क्रिसमस डे तो मनाएंगे ही मनाएंगे, साथ में 11 बजे से 1 बजे तक हम GST काउंसिल की जो मीटिंग आई है, जो प्रेस रिलीज आई है 48 GST काउंसिल, और जब तक जितने भी सर्कुलर वगैरह आ जाएंगे सबको एक्सप्लेन करेंगे, सबको डिस्कस करेंगे अपनी इस मीटिंग में। जैसे ये डिस्कस करा है ना पॉइंट, ये हमने 10 मिनट लगा के करा है, ऐसे एक एक पॉइंट को डिस्कस करेंगे। अगर आपने इस वेबिनार में अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं कराया तो रजिस्ट्रेशन करा लो, नहीं तो इसकी फीस बढ़ जाएगी। ये बात आपको समझ आ गई। और अगर आप परेशान हो गए हो बार बार वेबिनार में रजिस्ट्रेशन कराकर, तो हमारे पूरे साल का पैकेज ले लो, तो पूरे साल का वेबिनार का पैकेज भी मिल जाएगी। सर मुझे तो ना अपना फ़ोटो चाहिए यहाँ पर। अरे भाई अगर आप यहाँ पर अपना फ़ोटो चाहते हो तो आप हमारे एडवाइजरी बोर्ड के मेंबर भी बन जाओ, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं, इन सब बातों के लिए आप हमारी टीम से कांटेक्ट कर सकते हैं। और हाँ, जो हमारी पहली किताब आई थी GSTR 9 9C पर, वो बहुत धूम मचा रही है, ठीक है ना। सुनने में आया है उसकी हमने लगभग 700-800 कॉपी बेच दी है। तो अगर आपने अभी तक उस किताब की बुकिंग नहीं कराई है तो 31 दिसंबर आपकी लास्ट डेट है GSTR 9 9C की। उसे भरने से पहले इस बुक को परचेज कर लो तो आपकी GSTR 9 और 9C आसान हो जाएगी। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। मैं प्रेस रिलीज के ऊपर और GSTR 9 पर ऐसी वीडियो लाता रहूँगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद करता हूँ। Thank you for watching.